Hello students, good morning. Standard 5th, subject English, unit number 8. Unit number 8 है Srinivasa Ramanujan, the man who lived with numbers. Srinivasa Ramanujan एक एक ऐसे पर्सन थे जो सिर्फ नंबरों के साथ ही जिए, मतलब जो मैथ्स के मास्टर थे, जीनियस थे कि हम जो मैथ्स पढ़ते हैं वो उनके मास्टर जीनियस, तो वो थे श्रीनिवास रामानुजम। तो उसी उन्हीं के बारे में यहाँ पे हमें एक पूरा लेसन दिया है, तो वो हम स्टार्ट करते हैं। We celebrated the 125th birth anniversary of Srinivasa Ramanujan in 2012. हमने 2012 में यानी कि 2012 में श्रीनिवास रामानुजम की 125वीं यानी कि 125th जन्म जयंती मनाई। Inaugurating the year long celebration at the University of Madras on December 26th. Doctor Manmohan Singh declared 2012 as a national mathematical, uh, mathematical year and Ramanujam's birthday is the National Mathematics Day. यानी कि यहाँ पे मद्रास विश्वविद्यालय में साल भर का उत्सव मनाने का आर्ग्यूमेंट, मतलब ऐसी सूचना दी गई कि ये पूरा जो साल है वो हमें जन मतलब उत्सव की तरह मनाना है। डॉक्टर मनमोहन सिंह ने 2012 को राष्ट्रीय गणित वर्ष, रामानु डॉक्टर मनमोहन सिंह ने 2012 को mathematical day, national mathematics year यानी कि राष्ट्रीय गणित दिन, गणित वर्ष and Ramanujam's birthday as as the national mathematics day और रामानुजन का बर्थडे उसको राष्ट्रीय गणित दिवस के तरह घोषित कर दिया गया। A commemorative stamps, commemorative stamps in honor of Srinivas Ramanujan was issued on the occasions. और श्रीनिवास रामानुजन के सम्मान में एक स्मारक डाक टिकट जारी कर दी गई, यानी कि किसी को सम्मान में ट्रॉफी या वो सब दिया जाता है, तो यहाँ पे उन्होंने एक टिकट, डाक टिकट जारी कर दी। उन्हों श्रीनिवास रामानुजम का जिस दिन बर्थडे था वो दिन, मतलब दो था दो हज़ार बारह में वो उनकी 125वीं जन्म जयंती मनाई गई और डॉक्टर मनमोहन सिंह ने वो 2012 को नेशनल मैथमेटिकल ईयर की तरह घोषित किया और जिस दिन उनका जन्मदिन था उस दिन को गणित विश्व दिन उस विश्व दिन तरीके मनाया जाता है।
Once a mathematics period for class six was in progress in a small school in Tamil Nadu. यानी कि तमिलनाडु की छोटी क्लास में एक बार आठवें धोरण का पीरियड चल रहा था, गणित का पीरियड चल रहा था। Any number when divide by the same number become unity, यानी कि समान संख्या में जिसको डिवाइड करने पर कोई भी संख्या इक्वल हो जाती है। यानी कि वो बोलते हैं कि कोई भी ऐसे दो नंबर की जो सेम है, दो नंबर जो सेम है उसको डिवाइड करने से वो संख्या इक्वल हो जाती है। सेड द टीचर, ऐसा टीचर ने बोला। बट सर, लेकिन sir, what if the number is zero, लेकिन सर नंबर जीरो हो तो क्या होगा? ऐसा क्वेश्चन कोई लड़के ने पूछा कि सर अगर जीरो नंबर है तो क्या होगा? Asked a thin dark eyed boy, जो पतली, जो पतला था और उनकी आंखें काली थी, उस लड़के ने पूछा। लिविंग हिज टीचर स्पीचलेस, और उनके शिक्षक कुछ भी बोल पाए नहीं। The boy was Srinivasa Ramanujan, the mathematical genius. और वो कोई और नहीं, वो कौन था? श्रीनिवास रामानुजम, जो मैथ्स का मास्टर था, जीनियस था। Who made extraordinary contributions to mathematical analysis, number theory, infinite series and continued fraction. वो लड़का, सॉरी, जिन्होंने गणित या विश्लेषण, संख्या सिद्धांत, अनंत श्रृंखला और निरंतर अंशों में असाधारण योगदान दिया है। यानी कि ये वो ये वो लड़का था जो मैथ्स का मास्टर है, जिन्होंने बहुत सारा गणित, गणित विषय में बहुत सारा आगे जाना है। During his short life of 32 years, उनकी छोटी सी लाइफ में, 32 ईयर की लाइफ में, Ramanujam's independently complete nearly 3900 result. उन्होंने 32 वर्ष की छोटी जीवन काल में दौरान रामानुजम ने स्वतंत्र रूप से लगभग 3900 परिणाम प्राप्त किए थे, यानी कि 3900 इक्वेशंस उन्होंने बनाए थे। वो मोस्टली क्या था, इक्वेशंस थे, जाने माने समीकरण जो थे वो बनाए थे।
Born on December 22, 1887 in a poor family in Erode, Tamil Nadu. उनका जन्म 22 दिसंबर अठारह में एक पुअर फैमिली है, पुअर फैमिली ने, यानी कि जिसके पास पैसे कम थे, ऐसी फैमिली में इरोड में, तब इरोड फैमिली तमिलनाडु में थी, वहाँ पे हुआ था। Ramanujan was interested in maths right from childhood. Ramanujan अपने बचपन से ही गणित में बहुत ही रसप्रद रहे थे। He demonstrated unusual mathematical skills at school, winning accolades and awards. Rama उन्होंने स्कूल में ही असामान्य गणितीय कौशल्य का प्रदर्शन किया, प्रशंसा मिली उनको, क्या मिली? प्रशंसा मिली, और उन, उनको बहुत सारे अवार्ड्स भी दिए गए और उनको बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले। जो रामानुजम थे वो अपने बचपन से ही बहुत ही गणित, गणित में बहुत ही इंटरेस्टेड पर्सन थे और जो वो चौदह साल के थे, यानी कि वो चौदह साल के थे, तब उन्होंने बहुत सारे ऐसे इक्वेशंस थे जो सॉल्व करके अपना सम्मान बढ़ा, बढ़ाया था और उन्होंने अपने अप-, साथ सम्मान के साथ साथ बहुत सारे अवार्ड्स भी जीत लिए थे। By, by the time he was 14, he could solve a problem in trigonometry which even college student could not. उन्होंने जब वो 14 साल के थे, वो जब वो 14 साल के थे तब उन्होंने त्रिकोणमिति के क्वेश्चंस थे वो सॉल्व किए थे। जब वो कितने साल के थे बच्चों? 14 साल के, यानी कि 6-7 में थे, तब उन्होंने ग-, त्रिकोणमिति के जो क्वेश्चंस थे वो सॉल्व किए थे, जो कि कॉलेज के स्टूडेंट्स भी नहीं कर पाते थे। Strange as it may sound, यह अजीब लग सकता है, the school boy was who stood first his class, यानी कि स्कूल का लड़का जो अपनी कक्षा में प्रथम स्थान पर आता था, यानी कि आपको ये बात जो है वो जानकर शौक लगेगा कि जो अपने क्लास में फर्स्ट नंबर पे आता था, could teach trigonometry to students in college, जो लड़का अपने क्लास में फर्स्ट आता था और जो लड़का त्रिकोणमिति दूसरे स्टूड-, कॉलेज के स्टूडेंट को पढ़ा सकता था, was unable to secure pass mark in any subject. लेकिन आपको ये जानकर ऐसे कि शौक लगेगा कि जो श-, जो 14 साल, मतलब जो लड़का था जो कॉलेज के स्टूडेंट्स को भी सिखाता था वो और जो दूसरे सब्जेक्ट थे उसमें पासिंग मार्क्स भी ला सकता नहीं था। अदर देन मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स के अलावा उसके किसी में अच्छे मार्क्स आते नहीं थे। व्हेन ही एंटर्ड कॉलेज, जब उनको कॉलेज में एडमिशन लेना था, He appeared three times for his FA examination but failed each time because he could not get passing marks in English. उनको जब एफए में यानी कि कॉलेज में एडमिशन लेना था तो उन्होंने थ्री टाइम तीन बार कॉलेज की एग्ज़ाम दी, लेकिन वो तीनों टाइम फेल हो गए। एंट्रेंस एग्ज़ाम में ही फेल हो जाते थे क्योंकि उनके मार्क्स गणित सब्जेक्ट के अलावा किसी सब्जेक्ट में आते नहीं थे और आ भी जाते थे तो वो इंग्लिश में ऑल ऑलवेज फेल हो जाते थे और इसीलिए उनका जो रिज़ल्ट था वो फेल हो जाता था और उनका एडमिशन था वो कॉलेज में हो सकता नहीं था। तो बच्चों यहाँ इस वीडियो में हम यहाँ तक रखते हैं, आगे वीडियो में हम अगला लेसन कंटिन्यू करेंगे। Thank you.